Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक shorts क्रिएटर हैं, shorts video बनाते हैं, तो वीडियो को अपलोड करते टाइम आपके मन में एक कन्फ्यूज़न हमेशा रहती है कि मैं जब भी अपनी वीडियो को अपलोड करूं, मैं उसे डायरेक्ट पब्लिक करके अपलोड करूं या फिर मैं उसे प्रीमियर करके अपलोड करूं, मुझे किससे ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे, क्या मैं अपनी वीडियो को पब्लिक करना चाहिए उससे ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे या फिर प्रीमियर करके करूं उससे ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपका यही कन्फ्यूज़न दूर करने वाला हूं और आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके लिए कौन सी चीज़ सही है, मतलब आपको अपनी वीडियो को अपलोड करते टाइम उसे पब्लिक करना है डायरेक्ट या फिर उसे प्रीमियर करना है, दोनों से क्या होता है करने से, सारी चीज़ों को मैं डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आपका जो यूट्यूब चैनल है, जो आपका shorts का चैनल है, अगर उस चैनल की रीच अच्छी है, मतलब आपको पिछले 48 घंटे के अंदर उस पर 2 मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ देखने को मिल रहे हैं, उस पर 2 मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं, फिर तो आपको अपनी वीडियो को प्रीमियर करके अपलोड करना चाहिए। क्योंकि जब आप प्रीमियर करके अपलोड करते हैं अपनी वीडियो को, तो उस पर सबसे पहले तो यूट्यूब उसे ब्राउज फीचर के अंदर भेजता है, 1-2 घंटे तक वो वहाँ पे रहती है। जो आपके सब्सक्राइबर्स होते हैं वो आपकी वीडियो को वॉच करते हैं और 70 टू 80% भी अगर आपको वहाँ से ऑडियंस रिटेंशन टाइम मिल जाता है तो उसके बाद यूट्यूब आपकी वीडियो को आगे भेजता है, shorts फीड के अंदर भेजता है, ठीक है। और अगर आपके यूट्यूब चैनल, आपके जो शॉर्ट चैनल है उसके ऊपर अगर 2 मिलियन से कम व्यूज़ आ रहे हैं पिछले 48 घंटे के अंदर, तो आपको अपनी वीडियो को डायरेक्ट पब्लिक करना चाहिए। अब आपके मन में एक कन्फ्यूज़न आ रहा होगा कि मैं अपनी वीडियो को पब्लिक करूं या प्रीमियर करूं, तो अगर मैं प्रीमियर कर रहा हूं तो उससे मुझे क्या बेनिफिट मिल रहा है। तो मैं आपको इस चीज़ को क्लियर करना चाहता हूं कि प्रीमियर करने से आपका जब वीडियो जब आप अपलोड करते हैं प्रीमियर करके, तो वो 1-2 घंटे के अंदर आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं उनके पास जो जाती है वो ब्राउज फीचर में, वहाँ से वो देखते हैं। अगर उसमें 70 से 80% भी मिल जाता है आपको ऑडियंस रिटेंशन टाइम, तो फिर उसे shorts फीड के अंदर भेजता है यूट्यूब। और वहाँ पे अगर आप पब्लिक करके अपलोड करेंगे पहले वीडियो को, तो जो shorts फीड में जाएगा, मान लीजिए वो 1000 को भेज रहा है, तो जब आप प्रीमियर करके अपलोड करेंगे और आपको रिटेंशन टाइम भी अच्छा मिल रहा है, तो वो shorts फीड में 2000 लोगों को भेजेगा। यही इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है कि अगर आपको ऑडियंस रिटेंशन अच्छा मिल रहा है प्रीमियर में, तो आपके जो shorts फीड के अंदर जाएगा वो पब्लिक से डबल जाएगा, चाहे उसमें भी ऑडियंस रिटेंशन अच्छा आ रहा हो, लेकिन फिर भी इसमें वो डबल हो जाता है। तो यही इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। तो I hope आप सब लोग आप समझ गए होंगे कि आपको अपनी वीडियो को अपलोड करते टाइम उसे पब्लिक करना है या फिर उसे प्रीमियर करके अपलोड करना है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.